जो भी यह सकसे स्टोरी देख रहे हैं न दोस्तों यह सकसे स्टोरी को हलके में बिल्कुल मत लेना कि अगर आपके पार्टनर इस्पेशली लड़की के पापा मम्मी शादी के लिए नहीं मान रहे तो आज की सकसे स्टोरी डाइरेक्टली यूनिवर्स ने मातारा ने आपके बीजिए नमस्कार मैं उर्यश्भ गौतम तलाव अटेक्शन कोज मोटिशन स्पिकर बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज की सकसे स्टोरी में बिना समय करते हैं आज की सकसे स्टोरी मेरे दोस्तों सक्सेश्टोरी में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमे सब्सक्राइब नहीं किया तो किस चीज़ का इंतजार है फड़ाफट से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन डाल इकन को आउन कीजिए ताक कि ऐसे वीडियो से सकसे स्टोरी इस आपको मिलती रहे जिंदगी बहतर नहीं जिंदगी खूप सुरत बंती रहे चले पहले सक सकसे स्टोरी पढ़ते पढ़ते आपको एक चीज़ की जरूरत जरूर पढ़ेगी तो क्या है हेल्प लाइन पर कॉल करने की क्योंकि बहुत सुंदर सकसे स्टोरी है किस तरह से 7 साल के रिलेशनशिप को मात्र 7 दिनों में मात्त तारा की क्रिपा की मदद से रिजल्ट मिल पाया यानि की parents convinced हो गए विदाउट विश्णी एनी फटर टाइम फटाफट से पढ़ते हैं success story जो मैं वरुन ने भेजी है वरुन लिखते हैं Hello Rishabh bhaia I am Varun from Pune and I am so lucky कि मुझे आप जैसे गुरु मिले और आप से कमाल की life changing चीजे सीखने को मिली आपके viewer को अपनी success stories share करना चाहता हूँ और आज बहुत खुश हूँ कि finally अपनी success story अपने गुरु तक पहुचा रहा हूँ साथ साल से मेरे partner आकांशा के साथ मैं relationship में था college में हम लोग मिले थे December 2022 तक सब कुछ बढ़िया चल रहा था बट उसके बाद हमने सोचा कि शादी के लिए अब घर पर बात कर लिनी चाहिए मैंने घर वालों को पहले से बता रखा था और मेरे घर वालों को कोई issue नहीं था लेकिन आकांशा के घर में problem थी आकांशा ने जब approach किया तो उनकी family ने साफ मना कर दिया कि ये शादी नहीं हो सकती वही society का राग society क्या बोलेगी society में क्या मूँ दिखाएंगे ये सब चीजे मेरे partner को face करनी पड़ी मेरे partner काफी तूट चुके थी और उसका दुख मुझसे देखा नहीं जा रहा था तो मैं भी तूट रहा था भगवान से एक ही प्रार्तना कर रहा था कि सब कुछ ठीक हो जाए ठीक दो दिन के बाद YouTube स्क्रोल करते वक्त आपकी वीडियो recommendation में आई मैंने आपकी कुछ वीडियो और success story देखी कि काफी लोगों को मदद मिली है आपसे शुरू मैं तो लगता था कि यह problem मुश्किल है और कभी solve नहीं हो पाईगे लेकिन जैसे जैसे success stories मैंने आपके चैनल पर देखी लोगों की comments देखी मेरा विश्वास 100% से भी ज्यादा बात हुई अरणाव सर ने मेरी problem ध्यान से सुनी और मुझे green Tara stone suggest किया और मुझे मा Tara के बारे में law of attraction के बारे में कि यह कैसे आपकी vibration के साथ जुड़ा हुआ है आपकी life के साथ जुड़ा हुआ है यह सब अच्छे से समझाया मैंने वो stone मंगवा लिया stone लेने के सिर्फ 6 दिन बात क्योंकि मुझे अरणाव सर ने मा Tara का और इस stone के बारे में दो ritual शेयर किये थे क्योंकि यह moon stone के साथ साथ मा Tara को ध्यान में रखके channelize किया गया था इसका result इतना fast होगा यह मैं सपने में भी नहीं सोच सकता था सिर्फ 6 दिन हुए थे और 7 दिन यानि कि 2nd of April को मेरी partner का मुझे call आता है हमारी मुलाकात होती है और रात को मानों जैसे चमतकार हो गया partner के घर वाले मेरे phone पे phone करके यानि उनके पिता जी का phone आता है और वो मेरी family के साथ मुझसे मिलने के लिए आना चाहते हैं इस बारे में बात कर रहे हैं सच कहूंत क्योंकि 2nd April थी मुझे लगा April fool कहीं कोई ना कर रहा हो क्योंकि मेरे कुछ friends मेरी problem जानते थे तो मैंने believe नहीं किया और मैंने phone कट कर दिया तूरं दस मिनिट के बाद आकानशा का phone आया और मुझे कहा उफ्तने क्या तुम पागल हो और तब मुझे realize हुआ कि यह तो सच में हो रहा है मैंने तूरंट से वापस वापस फोन किया माफिय मांगी और फिर छे अप्रिल को उ इसी December में हमारी शादी है तारिक अभी तक नहीं निकली है जैसे ही डेट होगी सबसे पहला काड़ भगवान जी के बाद रिशप सर आपके श्री चरणों में मैं भीजूंगा और आपको मेरी शादी में आना ही पड़ेगा यह success story जितने लोग देख रहे हैं मैं आज बहु भी spiritual practice करते हूं कि मैं spirituality मैं बहुत मानता हूं तो मैंने पांच दिन में ही माता उपस्थित हैं यह महसूस किया था एक tension दिमाग से चली गई कि अब जो होगा वो देखा जाएगा बस अगर माता को माता का होना मैं feel कर सकता हूं तो इससे बड़ी बात कोई नहीं है तो आप जो manifest कर रहे हैं उसके लिए all the best रिशप सर आपको success तक लिएके ही जाएंगे और जिन्दगी को बहतर नहीं खूप सुरत बनाएंगे आपका शिश्य वरुन जय श्री कृष्ण रिशप सर भाया वरुन जय श्री कृष्ण जय श्री कृष्ण में बहुत बहुत प्रसंद्न हूं बहुत खुश हूं कि आपने इतने प्यारी success story share की आपने end में जो message जो मैं इतने time से समझाना चाह रहा हूं आ आपाऊं टीम के साथ आपाऊं एक प्यारी सी success story shoot कर पाएं लोगों को motivate कर पाएं बहुत बहुत बढ़ाई हो आपको आप बहुत सारी success manifest करें मेरी बस यही प्रत्ना है बाकी मेरे प्यारे students जो भी यह success story देख रहे हैं आप तक यह वीडियो पहुचे जैसे मैंने पहले ही क खुबशुर्द बनाई है क्योंकि मैं रिशाब गौतम आपका गुरू आपका मेंटर इंतजार कर रहा हूं आपकी success story का कमेंट में जाके फड़ाफट से लिखिए आई विल शेर माई success story very soon जय हिंद जय भारत एंड जय श्री कृष्ण हुआ है